धीरज उठकर जाने ही वाला था कि तभी आराधना करवट लेती है और उसके हाथ से लैंप जल जाता है और कमरे में हल्की रोशनी होती है। आराधना का चेहरा आधा बालों से ढका था। अचानक धीरज की नजर उसके चेहरे पर पड़ती है और उसके दिल की धड़कन एकदम थम जाती है।
नहीं, ये नहीं हो सकता। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि इस आधे चेहरे के पीछे मेरी आधी ज़िंदगी का इंतज़ार आँख बंद करके सो रहा है? नहीं धीरज, आगे मत बढ़। शायद तू सच देख नहीं सकेगा और झूठ तू जी नहीं सकेगा।
पर धीरज आगे बढ़कर आराधना के चेहरे से उसके बाल हटाकर उसका शांत चेहरा देखता है, जो पहले जैसा नहीं था।
गुलाब की ताजी पंखुड़ियों सी खिली रहती थी तुम, और अब ऐसा लग रहा है जैसे पेड़ से सूखा पत्ता ज़मीन पर गिरकर पाँव तले कुचल गया हो। ये क्या हो गया आरू तुम्हें? ये कैसी ज़िंदगी को जीने के लिए तैयार हो गई तुम? मुझे पता होता तो मैं तुम्हारी ज़िंदगी से कभी दूर नहीं जाता, कभी भी नहीं। <laughs>
धीरज के आंसू आराधना के चेहरे पर गिर रहे थे और उसकी नींद टूटने ही वाली थी कि तभी पीछे से सारिका की सीटी की आवाज आती है और धीरज कमरे से निकलकर दरवाजे से होते हुए बाहर चला जाता है। पर असली तमाशा तो उसके बाद शुरू होता है। धीरज के जाते ही सारिका तुरंत आराधना के कमरे में जाती है और उसे सोता पाकर अपनी लाल लिपस्टिक से उसकी गर्दन पर एक गहरा निशान बनाती है। मेड इन ऑस्ट्रेलिया लिपस्टिक है, तुम्हारी चमक ढल जाए मगर लिपस्टिक का रंग ना जाए। अब देखो कैसे काम आती है मेरी ये लिपस्टिक। और कल खेलेंगे जरा सा लव बाइट का खेल। गुड नाइट भाभी जान। <laughs> ओह सैया मोरा ट्रिप्पी ट्रिप्पी, भाभी की हिक्की हिक्की। <laughs> और अगले दिन सारिका आराधना के लिए अनुराग के कान भरने शुरू कर ही देती है और ये सिलसिला शुरू रहता है। अगर आप भूल गए हो तो जाकर फिर से देखिए हमारे सीजन वन का रिपीट फुल टेलीकास्ट। कहानी ताज़ा कर लीजिए, इस एपिसोड में तब और भी मजा आएगा। उधर धीरज के लिए आराधना के जीवन की ये अनसुलझी कहानी दिन ब दिन जहर बनती जा रही थी और वह आराधना को देखने के बहाने सारिका के साथ ये समझौता जारी रखता है। धीरज रात के अंधेरे में आता, आराधना के करीब बैठता, उसे निहारता, कभी कमर पर कुछ चल रहा होता तो हटा देता, तो कभी नींद में उसके बड़बड़ाते होठों को छूकर महसूस करता।
देखूं तो तुम्हारी चुप्पी क्या मुझसे वो सब कह सकती है जो ये लोग तुम्हारे बोलते लबों से भी नहीं सुन पाते हैं।
और जैसे ही आराधना के होठ सहलाता है, उसे आराधना की दबी बेबसी महसूस हो जाती है और धीरज रो पड़ता है।
आरू, कितना चीख रहे हैं तुम्हारे चुप होठ, कितनी पुकार कैद है इसमें। तुम हर रात अनुराग को सैकड़ों बार पुकार कर चुप हो जाती हो और उस ओर से पुकार के बदले कोई भी जवाब नहीं आता है। तो इसी तरह धीरे धीरे तुम्हारी हर चीख, हर पुकार, हर आवाज और अब तो हर आह बंद होती चली गई। मैं सोचकर भी डर जाता हूं कि क्या होगा जब तुम रोना तक भूल जाओगी। इंसान के आंसू उसके सबसे बड़े साथी होते हैं। हे भगवान, मेरे आरू के आंसू कभी मत सुखाना।
बहाना इन्हें ताकि ये ज़िंदा रह सके।
और धीरज अपने आँसू पोंछकर वहां से उठकर जाने लगता है कि तभी आराधना पीछे से उसका हाथ थाम लेती है। आज कहीं मत जाओ, रुक जाओ ना मेरे पास ही, यही प्लीज। और आराधना धीरज को गले लगा लेती है।